तो आज के हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एडवांस Excel फॉर्मूला में हम बात करेंगे आपके साथ सम इफ फॉर्मूले के बारे में। जी हाँ, सम इफ फॉर्मूले के बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि सम if formula होता क्या है। तो चलिए, हमारे पास एक data है, इस data को देखिए। जैसे कि मान लीजिए मुझे ओवरऑल सम चाहिए तो हम जनरली सम निकाल लेते हैं कि हाँ इसका ओवरऑल सम इतना है। लेकिन मुझे सम करना है किसी एक पर्टिकुलर कंडीशंस पे, जैसे मुझे पता करना है कि पूजा का सम क्या है। जैसे कि हम पिवट टेबल में करते हैं, पूजा और भी पर्सन है उनका मैं टोटल यहाँ चाहता हूँ सेल्स का। तो सम इफ मतलब सम विथ कंडीशन, सम के साथ हम अपने कंडीशंस को भी ऐड करना चाहते हैं, सम विथ कंडीशंस। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे फॉर्मूला बनाया सम इफ का। सम इफ में तीन क्राइटेरिया है, range, criteria range and sum range. अब रेंज का मतलब हुआ कि आपको किसमें मैच करना है, मतलब किसके अकॉर्डिंग कंडीशन लगानी है, तो हमने कॉलम ई को ले लिया। फिर क्राइटेरिया रेंज मतलब इसमें कौन सा क्राइटेरिया को देखना है, तो हमने बोला इसमें पूजा को देखना है। एंड लास्ट में आ रहा है सम रेंज। सम रेंज मतलब किसका सम निकालना है, तो हमने बोला मुझे सम निकालना है सी कॉलम का। ध्यान से दीजिए, देखिएगा रिजल्ट आ गया। मैं दोबारा लगाता हूं, आप लोग देखिएगा। मैं सम इफ का फॉर्मूला लगाया, हमने सबसे पहले दिया रेंज कि किसके अकॉर्डिंग वो मैच करेगा, फिर कॉमा दिया, हमने सिलेक्ट किया नेम कि उसमें क्या मैच करना है, और मैच करने के बाद किस कॉलम का टोटल लेना है। आपके सामने रिजल्ट आ गया। और फिर इसको नीचे की तरफ हम ड्रैग करते हैं। तो सम इफ का फॉर्मूला किसी पर्टिकुलर डेटाबेस से किसी पर्टिकुलर आईडी के अकॉर्डिंग सम करता है।
अब इसमें और भी कंडीशंस वगैरह, जैसे मान लीजिए मुझे सेल्स ही निकालना है, मुझसे बोला गया है कि अगर आपके पास ये है data है, उस data में से मुझे ग्रेटर देन 50 वाले का सम निकालना है। तो ग्रेटर देन 50 पे हमें इंसेंटिव देना होता है। सो हमें ग्रेटर देन 50 वाले पे बात करना है कि ग्रेटर देन 50 वाले कौन कौन से है, मुझे इस पे देखना है। तो इसके लिए हम यहाँ सम इफ का फॉर्मूला लगाएंगे। सम इफ, अब इसमें क्राइटेरिया हमारा कौन सा है, तो सेल्स है, कॉमा हमने 50 को सिलेक्ट कर लिया और एंटर प्रेस करता हूँ। आप बोलेंगे सर यहाँ तो हमने सम रेंज दिया, बट यहाँ पे सम रेंज क्यों नहीं दिया? क्योंकि मेरा criteria range and sum range दोनों एक ही है। मेरा criteria range and sum range दोनों एक ही है, इसलिए यहाँ पे हम सम रेंज देना हमें जरूरी नहीं है। ऐसे डाल सकते हैं लेकिन देना जरूरी नहीं है। अब यहाँ पे ग्रेटर देन 50 में मान लीजिए मुझे यहाँ पे 60 लिखा हुआ है, तो ग्रेटर देन का नंबर 60 है, 70 है, 90 है, 40 है, 20 है, इस तरह से लिखा हुआ है। तो क्या सब में ग्रेटर देन का साइन लगाना जरूरी है? आप इसको फॉर्मूले के अंदर ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे, देखिए, सम If sum if में हमने रेंज को लिया और यहाँ हमने ग्रेटर दैन इक्वल टू या ग्रेटर दैन जो भी है आपके उसको सिलेक्ट किया और हमने एंड परसेंट के साथ इसको आपस में मर्ज कर दिया। अब देखिए मैं इसको इजीली नीचे की तरफ ड्रैग कर सकता हूँ। इसी तरह से आप greater than, less than, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to and not equal to use कर सकते हैं। क्लियर है? कोई डाउट इसमें जय कुमार जी?
नहीं सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ हम ये तो चलिए देख लिया हमने, अब इसमें आगे बढ़ते हैं। जैसे कि अब यहाँ पे कहीं पे देव है और कहीं पे देव कुमार, तो अगर मैं देव का टोटल निकालूंगा तो देव कुमार का नहीं आएगा, देव कुमार का निकालूंगा तो देव का नहीं आएगा। तो उस केस में क्या करें, उस केस में हम दोनों तरफ स्टार लगा देते हैं। उसके बाद यहां हम सम इफ में इसका यूज करते हैं। Sum if range, हमने रेंज दे दिया, फिर क्राइटेरिया में हमने इसको सिलेक्ट कर लिया एंड सम रेंज हमारा ये रहा सम रेंज। एंटर प्रेस करते हैं, आप देखेंगे आ गया। तो हमने दोनों तरफ स्टार लगाया है, दोनों तरफ स्टार लगाया है तो क्या हुआ, ये हो गया कंटेन विथ। जी हाँ, दोनों तरफ स्टार लगाने से हो जाता है कंटेन विथ।
सर इस केस में तो देव के पीछे अगर देव 1, देव 2, देव 3, देवेंदर और देवी कुछ भी आ सकता, बट इस केस में तो सर देव के अगर स्टार्ट विद ओम देव, पंकज देव, तो वो भी कंसीडर कर लेगा।
भी होगा, बस देव होना चाहिए। मैं बता रहा हूं सर, 2 मिनट दीजिए। देखिए इसका मतलब हुआ कंटेंट के देव पहले स्टार्टिंग में हो या एंडिंग में हो या मिडल में हो, किसी के साथ हो, अकेला हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है,
सर अगर हम एंड विद स्टार लगाएंगे तो शायद वो देव से स्टार्ट होने वाले ही।
उसके लिए आपको, हाँ, उसके बाद जैसे कि मैंने यहाँ पे देव लिखा तो ये हो गया एंड विथ देव, मतलब कि देव से पहले चाहे जो भी हो लास्ट में देव होना चाहिए।
समझ गए?
राइट।
लास्ट में देव होना चाहिए। अब इसमें आगे बढ़ते हैं। अब अगला ऑप्शन इसमें आता है कि अगर हमने देव लिख दिया और ये कर दिया तो ये होता है end with Dev, start with Dev, ये हो गया कंटेन, ये हो गया हमारा एंड विथ देव, ये हो गया हमारा स्टार्ट विथ देव। ओके, अब इसमें अगला ऑप्शन आता है कि अब मुझे ये नहीं पता क्या है, जैसे कि ओम दिख रहा है, इसी तरह से एक और होगा F7, या इस तरह के दो डिजिट के नाम होंगे। मुझे यहाँ पे दो डिजिट के नाम होंगे और दो डिजिट के नाम को मुझे यहाँ पे देखना है। हम चाहते हैं कि जितने भी दो डिजिट के नेम हैं उसका टोटल करें। तो बस यहाँ पे दो बार क्वेश्चन मार्क डालिए और फिर सम इफ लगा दीजिए, सम इफ. यहाँ पे हमने अपना रेंज ले लिया, यहाँ पे हमने अपना क्राइटेरिया ले लिया और यहाँ हमने अपना सम रेंज ले लिया। तो जितने भी दो डिजिट वाले थे सबको इसने हाईलाइट कर, ठीक है। कोई डाउट इसमें? तो क्वेश्चन मार्क से एनी कैरेक्टर्स हो गया। अब बात करते हैं कि मल्टीपल कंडीशन, जैसे कि मुझे पूजा का टोटल चाहिए, वो भी हमें चाहिए किसमें, नोएडा। तो एक कंडीशन हो तो सम इफ, लेकिन मल्टीपल कंडीशन हो तो अगला ऑप्शन आता है हमारा सम इफ्स का, IFS ifs. इसमें हमने सम रेंज ले लिया, इसमें <coughs> सॉरी सम रेंज हो गया, फिर हमारा क्राइटेरिया 1 रेंज नेम आ गया, criteria 1, criteria 2 range and criteria 2, ऐसे ही क्राइटेरिया 3, 4, 5 आप ले जाइए, ये आपका टोटल दे।
इसमें और सम इफ्स में भी ये सारे कंडीशन लगा सकते हैं जो कि आपने सम इफ में लगाया है। तो सम इफ्स में भी greater than, less than, contain, ये सब चीजें लगा सकते हैं, राइट सर।